आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी की नमकीन। ये देखिए कितनी बढ़िया नमकीन घर पे बनके तैयार हो सकती है, एकदम क्रिस्पी, और इसका कलर आप देख सकते हैं, टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत बढ़िया घर पे और एकदम क्रंची नमकीन बनके तैयार होती है। ये देखिए इस पे मैंने कितने सारी चीज़ें मिलाई हैं। घर पे इसको बना के रख लीजिए, स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होती है, हेल्दी भी है क्योंकि सूजी से बनाई है। और इसको स्टोर कर सकते हैं कोई भी एयर टाइट कंटेनर जार में। बहुत इजी है इसको बनाना और फेस्टिवल सीज़न में इसको बना के रखिए, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा कि आपने भी कुछ बनाया है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है 1.5 कप, यहाँ पे सूजी ली है मैंने। ये 1 कप है, अभी आधा कप मैं और यूज़ करूँगी। बारीक वाली सूजी लेनी है। अब कढ़ाई में आधा चम्मच देसी घी डालेंगे। इसमें मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, काजू बादाम, जिसको बीच में से मैंने 2 हिस्सों में बांट लिया है। इसको हम हल्का यहाँ पे रोस्ट करेंगे। तो हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसमें मैं अब डाल दूँगी 1/4 कप यहाँ पे कच्ची मूंगफली डालेंगे। इसको भी यहाँ पे रोस्ट करना है। तो लो फ्लेम पे इसको रोस्ट करेंगे ताकि मूंगफली जले नहीं और ड्राई फ्रूट भी जो हैं वो जले नहीं। अब यहाँ पे जब मूंगफली थोड़ी सी भुन जाएगी तब यहाँ पे मैं डाल दूँगी करी लीव्स। ये सूखी हुई करी लीव्स हैं, आप फ्रेश लीव्स भी डाल सकते हैं, यानी करी पत्ता। तो यहाँ पे इसको भी भुनना है, ये साथ साथ भुनते भुनते क्रंची हो जाएगी। और यहाँ पे 1/4 चम्मच नमक डाल देंगे ताकि इसमें भी फ्लेवर आ जाए। और फिर से इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा भुनेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से देखिए यहाँ पे भुन चुकी हैं, क्रंची हो चुकी हैं। इनको निकाल के हम साइड में रख लेते हैं। ये हमारे ड्राई फ्रूट जो हैं तैयार हो गए हैं। अब कढ़ाई में डालेंगे 1.5 कप पानी। तो 1.5 कप पानी यहाँ पे डाल देते हैं। 1.5 कप मैंने सूजी ली है तो 1.5 कप ही पानी डाल रही हूँ। उसमें आधा चम्मच नमक डाल के 2 चम्मच तेल डाल देंगे और इसको बॉईल होने देंगे। तो यहाँ पे इसको बॉईल होने देते हैं। देखिए बॉईल हो गया है, फ्लेम को लो कर देंगे। और सूजी यहाँ 1.5 कप मैंने ले ली है, वो डाल देंगे। बारीक वाली सूजी है और इसको अब मिलाना शुरू करेंगे। तो सूजी बहुत जल्दी पानी यहाँ पे पी जाती है, तो ये फटाफट से देखिए मिक्स हो जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे इसी तरीके से मिक्स करके इसको हमें ढक के छोड़ देना है। कम से कम इसको 5 से 10 मिनट हम छोड़ देंगे ढक के, तब तक और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ 2 उबले हुए आलू लिए हैं मैंने, इनको हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं। बारीक वाला ग्रेटर है ये। तो आलू को ग्रेट करके लेंगे ना तो ये इसमें बिल्कुल लम्स नहीं रहना चाहिए, हमारी नमकीन जो है बहुत बढ़िया बनेगी। 10 मिनट बाद यहाँ पे देखिए सूजी अच्छे से फूल चुकी है और इसको मैं निकाल लेती हूँ एक थाली में।
तो यहाँ पे देखिए सूजी जो है अब थाली में मैं निकाल लेती हूँ और इसको अब हमें ना मल मल के अच्छे से हाथों से इसको सॉफ्ट करना है। सूजी गर्म है तो ध्यान से करिएगा, इसको थोड़ा गर्म में ही अच्छे से हमें मलना है, एकदम आटे की तरह इसको गूंद के कर लेना है। देखिए मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ, थोड़ा सा गर्म है तो ध्यान से करिएगा, लेकिन ये मलते मलते फिर ठंडा हो जाएगा। हल्का हल्का हाथ लगाना शुरू करेंगे ना तो ये फिर ठंडा होना शुरू हो जाएगा, लेकिन एकदम अगर ये ठंडा हो जाएगा तो फिर ये गूंदेगा नहीं। देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुकी है यहाँ पे सूजी एकदम। देखिए इस तरीके से यहाँ पे डो को कर लेना है तैयार। अब यहाँ पे आलू जो हमने ग्रेट करके रखा है ना वो डाल देंगे इसके अंदर, और इसी के साथ अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी हल्दी। तो यहाँ पे 1/4 चम्मच हल्दी डाल रहे हैं ताकि जो हमारी नमकीन का कलर आपने देखा ना वैसा ही कलर आएगा, बहुत सुंदर कलर आएगा। तो बस इसको अच्छे से यहाँ पे मलते हुए हल्दी अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए डो में। ये देखिए इस तरीके से मलते हुए आपको इसको सेट करना है। आप चाहें तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन हल्दी जो है नेचुरल है तो वो हेल्दी भी रहेगी। तो इसी तरह इसको अच्छे से देखिए मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे इसको ना अब ढक के हम रख देंगे कपड़े से, ताकि आटा जो है वो सूखे नहीं। अगर सूख जाएगा तो फिर दिक्कत होएगी नमकीन बनाने में। अब यहाँ पे मैंने नमकीन मेकर ले लिया है, इसमें थोड़ा सा तेल डाल के मैं इसको अच्छे से ग्रीस कर ले रही हूँ ताकि जब हम नमकीन बनाएं तो बहुत ईजिली निकले। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी पाइपिंग बैग में या पन्नी में लेके उसको कोने से छोटा सा कट मार के आप नमकीन बना सकते हैं, बहुत इजी बन जाएगा। तो यहाँ पे बस अब डो को मैं देखिए थोड़ा सा हिस्सा इसका ले रही हूँ और यहाँ पे अब इसको देखिए लॉक की शेप दे दूँगी, थोड़ा सा लंबा कर देंगे और बस अब इसको हम मोल्ड में डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने जो प्लेट ली है मोल्ड बनाने के लिए, बिल्कुल बारीक वाला यहाँ पे मैंने होल लिया है। अब यहाँ पे इसको देखिए अच्छे से दबा के अब इसको बंद कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसको फटाफट से बंद कर लेते हैं और चलते हैं नमकीन बनाने। अब यहाँ पे देखिए जो तेल है वो मीडियम हॉट होना चाहिए और अब नमकीन यहाँ पे बना रहे हैं। देखिए जैसी नमकीन इसमें मैं डाल रही हूँ तो जो लच्छे हैं वो कितने मोटे हो रहे हैं ना, और लेकिन जो आपने पहले शुरू में देखा वो बड़े पतले हैं नमकीन। तो अभी आप आगे देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि जो ये लच्छे हैं वो पतले कैसे हुए हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, देखना कि ये कैसे पतले हुए हैं। तो यहाँ पे नमकीन इसी तरीके से लच्छे यहाँ पे निकालते जाएंगे और इस तरीके से तोड़ते जाएंगे हाथ से। जब कुछ देर एक साइड से सिक जाएगा तब इसको हम देखिए पलटेंगे। और देखिए जब ये हमने डाला तो मोटे थे, लेकिन ये जब अपने आप बनते जाएंगे ना तो ये पतले हो जाएंगे। देखिए सिकते जाएंगे तो ये पतले हो जाएंगे, डालते टाइम मोटे रहेंगे और जब ये सिक जाएंगे अच्छे तरीके से तो पतले हो जाएंगे। और नमकीन यहाँ पे देखिए अच्छे से भुन गई है, क्रंची हो गई है। तो इसको टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारी नमकीन बना के तैयार करेंगे। तो देखिए लच्छे कितने मोटे हो रहे हैं।
और जैसी इसको मैं थोड़ी देर सिकने दे रही हूँ और इसको पलट रही हूँ तो नमकीन एकदम यहाँ पे बारीक हो जा रही है। बहुत सुंदर उसका जो टेक्सचर है, उसका जो शेप है वो आ जा रहा है। तो इस तरीके से अलट पलट के इसको एक अच्छा सा क्रंची होने तक हमें इसको फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे, लो पे मत करिएगा। और एक साइड से सिक जाएगी तब तक इसको पलटना नहीं है, थोड़ा सा सिक जाए तब पलटिए। नमकीन यहाँ पे बनके तैयार है, कलर देख सकते हैं और कितनी क्रंची बनके तैयार हुई है। दिखने में जितनी सुंदर है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी है। घर की बनी नमकीन है तो हेल्दी भी है। सूजी से बनाया है, आलू इसमें थोड़ा सा डाला है। और यहाँ पे अब ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं इसमें। आप ड्राई फ्रूट अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, नारियल भी डाल सकते हैं इसमें। आधा चम्मच डाला मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर और डाला इसमें 1/4 चम्मच काला नमक, 1/4 चम्मच सफ़ेद नमक और इसी के साथ यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अब यहाँ पे इसको हमें कर लेना है अच्छे से मिक्स। तो यहाँ पे इससे पहले 1 चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चाट मसाला, आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अब अच्छे से कर लेते हैं इसको मिक्स। तो यहाँ देखिए नमकीन बस बनके तैयार है। एक चीज़ और मैं यहाँ पे डालूँगी, पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही बढ़िया घर पे नमकीन देखिए बनके तैयार हो गई है। और इस तरह से नमकीन बनाइए। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच मैं यहाँ पे पाउडर शुगर डाल रही हूँ। इससे जो हमने मसाले डाले हैं सारे ना वो बैलेंस हो जाएंगे। तो यहाँ पे बस नमकीन बनके तैयार है। इसको मैं देखिए जो चीनी है उसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और अब इसको मैं डाल दे रही हूँ एयर टाइट कंटेनर जार में। तो इस तरीके से बना के एयर टाइट कंटेनर जार में रख लेंगे तो नमकीन ख़राब भी नहीं होगी और काफ़ी लंबे समय तक चलेगी जब तक ये ख़त्म नहीं होती। तो बस यहाँ पे आप भी इसे बना के ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप भी नमकीन बनाते हैं घर पे तो कौन-कौन सी बनाते हैं। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.